जब भी आपको लगे ना कि बस हो गया, मैं नहीं कर सकती हूँ, मुझसे नहीं होगा, बस उसी पल रुक जाना और शीशे के सामने खड़े होकर खुद को देखना और अपनी कमियों को ढूंढना। जब वो कमियाँ मिल जाए ना आपको तो उन पे बेहिसाब मेहनत करना और देखना एक दिन कैसे सफलता आपको गले लगाती है। लेकिन इस दौरान कभी भी अपने आप को टूटने मत देना, टूट कर बैठना नहीं है, टूट कर फिर से खड़े होना है और दौड़ना है। राधे राधे सभी। सो सुबह उठ के नहाया, सबसे सीधे पूजा करी मैंने आ, क्योंकि सॉल्ट फ्री डे था और मंडे का फास्ट भी था। तो क्योंकि ये पहले ही आ जाता ट्यूसडे को ये वीडियो, बट मैंने क्योंकि डाइट प्लान शेयर किया था इसलिए एक दिन पीछे रह गया। अब ये जो है ना ड्राई फ्रूट्स, इसका पानी मैं ऑलरेडी उठ के पी चुकी थी एक्चुअली में, ठीक है। और ये मैंने रात में भिगोया था, लेकिन पानी पी लिया था, लेकिन खा नहीं सकती थी। ऑब्वियस से पहले पूजा करेंगे तभी कुछ खाएंगे, तो मैंने सोचा कि चलो बाद में खा लेंगे, एटलीस्ट पानी तो पी सकती हूँ, detox वाटर। तो क्योंकि मैंने आपको डाइट प्लान में लास्ट वाले में ये दिखाया था कि पूरे ग्लास भर पानी में मैं भिगो के रखती हूँ वॉट, एक अंजीर और दस किशमिश, चाहे ब्लैक हो चाहे वैसी वाली हो, ब्लैक होंगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैंने वो वाला पानी पी लिया था, लेकिन बाद में खाया मैंने बाद में <laughs> पूजा करने के बाद। यहाँ पे मैं अपनी थोड़ी सी रीडिंग कर रही हूँ, पढ़ाई लिखाई कर रही हूँ, जो मुझे एक घंटा डेली करना ही रहता है। उसके बाद फिर मैं आई किचन में और मैंने फिर लिया अपना नारियल पानी। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जब आप सॉल्ट फ्री डे रखते हो तो थोड़ा हेल्दी हेल्दी ज़्यादा खाएं कंपेयर टू फ्राइज़ वगैरह, है ना। क्योंकि दिन की शुरुआत से ही अगर हमने पकौड़े, पापड़, चिप्स जो व्रत वाले होते हैं खाना चालू कर देंगे तो वो सही नहीं रहेगा। So always prefer healthy food. तो अगर नारियल पानी नहीं है तो आप खीरे का पानी भी पी सकते हो, जूस निकाल के रेड जूस पी सकते हो, एनीथिंग। जस्ट मॉर्निंग में detox करो अपनी body को। सो, मैंने नारियल पानी पीने के बाद फिर मैंने लंच में अपने लिए बनाया, क्या बनाया वो बना रही हूँ, वो देखिए आप, रायता बनाया। सो, एक आलू लिया मैंने, इस तरह से बनाए, बहुत टेस्टी बनता है ये, स्पेशली व्रत के टाइम पे या सॉल्ट फ्री डे के टाइम पे। सो, इस तरह से मैं छोटे छोटे आलू को कट कर लूँगी और उसके बाद, हाँ ये चीज़ कहना चाह रही हूँ मैं कि बहुत लोग बोलते हैं कि सॉल्ट फ्री डे हम रखते हैं तो एक किलो कम हो जाता है और उसके दूसरे दिन एक किलो बढ़ जाता है। बढ़ता नहीं है वो, एक्चुअल हमारा जो वेट था वही उसी में आ जाता है। बट ये भी तो सोचो यार, आपका बॉडी detox होता है। एक दिन सॉल्ट फ्री रखने से आपकी जो ब्लोटिंग है, जो वाटर रिटेंशन है वो भी कम होता है, आपकी पूरी body अंदर से detox होती है और वेट भी थोड़ा बहुत बढ़ता है। एक किलो जैसे कम हुआ है तो वो नेक्स्ट डे आप लोग क्योंकि सुबह से खाना चालू कर देते हो नमक वाला, ब्रेकफास्ट में भी नमक खाते हो, उसको इंटरमिटेंट फास्टिंग की तरह स्टार्ट किया करो नेक्स्ट डे से। जैसे आज मेरा सॉल्ट फ्री डे था, नेक्स्ट डे मैं मॉर्निंग में बिल्कुल भी नमक का नहीं खाऊंगी, लंच से स्टार्ट कर। तो चलो पहले रेसिपी पे आते हैं। यहाँ पे हम दही ले लेंगे और ये आप ज़रूर बना के खाना, बहुत टेस्टी बनता है ये। और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। ये मैं मीठा बना रही हूँ बिकॉज़ मैं नमक नहीं ले रही हूँ, तो इसीलिए इसको फेंट के फिर जितना भी हमने फ्राई किया है, बिल्कुल कम घी में मैंने आलू फ्राई किए हैं, मखाने एंड मूंगफली। अब स्लो आंच पे उसको ढक के करना, अदरवाइज़ आलू अगर आप फ्राई करते हो तो ऑब्वियस से तेल या घी ज़्यादा चाहिए रहता है, तभी वो कुरकुरे होते हैं। बट उसको उतने कुरकुरे करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ वो अच्छे से फ्राई हो जाएं स्लो आंच पे और इसको इसमें ऐसे डाल देना है। मुझे ये ज़्यादा लग रहा था क्वांटिटी एक्चुअली में, बट इतनी क्वांटिटी नहीं खानी चाहिए, बट मैं खा सकती हूँ बिकॉज़ मैं वर्कआउट भी करती हूँ। जो लोग सिर्फ बैठे रहते हैं, वर्कआउट नहीं करते हैं, उनको थोड़ा अपने पोर्शन पे कंट्रोल रखना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए काजू डाले दो और किशमिश डाली और किशमिश डाली और उसके बाद हनी भी डाल सकते थे, लेकिन मुझे उतना मीठा चाहिए नहीं था तो मैंने किशमिश से काम चला लिया। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप हनी भी डाल सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए हमारा रेडी हो गया है यमी सा रायता। सो बहुत ही टेस्टी लगता है एज़ कंपेयर टू कि बॉयल्ड आलू आप डालो दही में, वो भी वैसे भी बना सकते हो, उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता आता है जितना ये फ्राई का आता है। और एक चम्मच घी में फ्राई किया है मैंने, ये ध्यान रखना तेल में नहीं फ्राई करना है। मखाना, मूंगफली एंड चार से पाँच मखाने, थोड़ी सी मूंगफली एंड आलू एक, दैट्स इट. अब मैंने अपना ये लंच कर लिया। लंच के बाद फिर हम निकल लिए थोड़ा काम से, और थोड़ा काम से ही निकली थी मैं, और बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं निकली थी बिकॉज़ मम्मी घर पे हैं अभी। आजकल मम्मी मेरे साथ ही रह रही हैं क्योंकि वो बीमार हैं, तो उनका देख रेख मैं ही कर रही हूँ, तो वो अकेले नहीं रह सकती थी। यहाँ हस्बैंड है जो उनकी आदत है वीडियो बनाने <laughs> तो तो यहाँ पे मैं घर पे आ गई हूँ। और हाँ, तो मैं ये कह रही थी सॉल्ट वज़न के लिए कि आपका मान लो सेवेंटी वन है, आपने सॉल्ट फ्री डे रखा, आपका सेवेंटी हो गया, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट डे जब आपने देखा, उसके बाद आपने उस उसी दिन पूरे दिन आपने खाया, तो आप मॉर्निंग से मत स्टार्ट करो ब्रेकफास्ट से नमक लेना है, लंच से स्टार्ट करो, बोलिए वो भी हल्का, और डिनर में भी लेना है आपने। तो जब आप नेक्स्ट डे करोगे ना तो पूरा एक किलो उतना का उतना नहीं होगा, कम ही होगा, आधा किलो ही बैलेंस में आएगा। समझ रहे हो? आई थिंक आप समझ गए होगे। <laughs> दूसरी बात ये कि सॉल्ट फ्री डे का मतलब ये भी नहीं है कि आप पूरा दिन रखो या फास्ट टाइम रखो, ऑल द टाइम तो फास्ट नहीं होने वाला ना, तो आप एक टाइम का नमक भी छोड़ सकते हो इफ़ यू वांट, है ना। इस तरह से भी सॉल्ट फ्री डे रख सकते हो। सो एवरीथिंग, सब कुछ आप वेट को लेके मत नापा करो, बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं बॉडी में सॉल्ट फ्री डे का। वेट तो कम होता ही है, ये प्लस पॉइंट समझो, ये बोनस समझ लिया करो बस। तो उसके बाद फिर मैंने टी टाइम में लिया आ, आलू के चिप्स या छोटा वाला जो पापड़ आता है, ये सॉल्ट फ्री पापड़ है, सॉल्ट नहीं है इसमें। व्रत में आते हैं ये, जहाँ पे लोकल मार्केट होता है ना, बहुत ज़्यादा थोक भाव में जो सामान मिलता है राशन का, वहाँ पे बहुत सारे लोग होममेड रखते हैं जिसमें सॉल्ट नहीं होता है।
तो ये मैंने फ्राई नहीं किया, मैंने अवन में इसको किया है रोस्ट। तो अगर आपके पास अवन नहीं है तो ये मत खाओ, क्योंकि फ्राई करके नहीं खाना है। वो भी चाय के साथ जहर है, समझ लो, तेल और चाय का कॉम्बिनेशन जहर है। तो आप फिर इसकी जगह मखाने ले सकते हो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, है ना। और अगर ऐसा कोई पापड़ है जो गैस पे सिक जाए तो वो तो भी ले सकते हो। तो चलिए डिनर की बारी आती है। डिनर में मैं बना रही हूँ आज लौकी की सब्ज़ी एंड कुट्टू की आटा की रोटी बनाऊंगी मैं। वेल कुट्टू की आटा की तो या सिंगाड़ा आटा जो भी बोलते हैं, दो तरीके के होते हैं। पूड़ी बनती है वेल आलू वालू डाल के उसमें, बट वो बहुत हैवी होती है। और आपने ध्यान दिया होगा जो हम कुट्टू या सिंगाड़े के आटा की पूड़ी बनाते हैं उसमें कितना घी या तेल एब्जॉर्ब होता है, वो आटे का एब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे सिंपली मैंने लौकी की सब्ज़ी बना रही हूँ। सरसों का ऑयल डाला है, जीरा डाला है, हरी मिर्च डाली है, करी पत्ता और एक टमाटर डाला है। बहुत महंगे हो रहे हैं भाई टमाटर। और इसमें आप दही भी डाल सकते हो, बट मैंने दही इतना कटोरा भर के खाया तो मेरा मन नहीं था दही वाला फ्लेवर खाने का। बट इन लोगों के लिए मैंने रायता बनाया था, because क्योंकि अलग-अलग खाना बनता नहीं है, मम्मी भी है और हस्बैंड भी है, तो सब्ज़ी एक रख दी थी और इन लोगों के लिए पूरी एंड रायता भी अलग से बन गया था। ठीक है, वो इस तरह से मैनेज हो गया। अब ये मैंने सब्ज़ी डाली है लौकी की। अब इसमें तुरंत पानी नहीं डालना, इसको अच्छे से फ्राई करना है जब तक ये बिल्कुल थोड़ी नहीं हो जाती है, तब पानी डालना है। ये भी बहुत टेस्टी बनती है। और इसमें मतलब लौकी डालने से पहले दही डाल दो ना, आधा आधा चम्मच नहीं, दो से तीन चम्मच, और उसको फ्राई कर दो और बढ़िया फ्लेवर आता है। ठीक है, नेक्स्ट टाइम मैं आपको लौकी का रायता शेयर करूँगी। ठीक है, अमेजिंग लगता है, अमेजिंग। <laughs> सॉल्ट फ्री डे पे ही करूँगी, ठीक है, वो भी लंच टाइम पे, नॉट डिनर टाइम पे। तो यहाँ पे मेरा ये लौकी बन गया है और जब तक आप देख ही रहे हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, अभी तक नहीं किया है। एंड अगर आपको मेरे व्लॉग्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलना एंड शेयर दिस वीडियो। और यहाँ पे मैंने अदरक कस के डाली है फ्लेवर के लिए, बहुत अच्छी लगती है। और next video is going to, बहुत सारे वीडियोस आपके लिए आने वाले हैं जो मैं प्रिपेयर कर रही हूँ। सो लास्ट वाला जो व्लॉग था, डाइट व्लॉग, उसमें काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया आप लोगों का। तो मुझे लगा कि नहीं, अभी मुझे इस पे भी मेहनत करनी है, क्योंकि मैं आपके लिए डाइट प्लान ज़रूर डिज़ाइन करूँगी। बिकॉज़ जब मैंने खुद ने वेट लॉस किया था तो मैं खुद के लिए भी हर वीक डिज़ाइन करती थी, क्योंकि एक डाइट प्लान पे आप पूरा नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो होता ही नहीं है फिर वेट लॉस, है ना। एक जैसी चीज़ खा खा के खा खा के अलग अलग चीज़ें आपको डाइट प्लान ज़रूर डिज़ाइन करनी पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी हमारी बन गई है, बहुत ही यमी सी सब्ज़ी, पूरियाँ भी हो गई हैं। सो सबसे पहले हम भोग लगाएंगे। हम जो भी व्रत में खाते हैं, खोलते हैं, वो भोग लगाते हैं। बट मैंने सोचा चलो ये वाली पूरी बनी है तो ये वाली भोग लगाती हूँ, ये मैं नहीं खाने वाली, मैं तो अपनी कुट्टू की आटा की रोटी मैंने बनाई थी अपने लिए, वही खाई। सेम वैसी ही बनती है जैसे रागी की रोटी बनती है ना। और सब्ज़ी ली, और एक कटोरी नहीं, मैं अभी दो से तीन कटोरी सब्ज़ी खाने वाली हूँ। This is very healthy.
ये जो लौकी की सब्ज़ी होती है ना, जो मर्ज़ी आप जितनी खा सको खा सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है, बहुत ही हेल्दी होती है, कोई वेट गेन वगैरह नहीं होता है। तो चलिए आज का आपको छोटा सा ये मेरा सॉल्ट फ्री डे कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना एंड अपने क्वेश्चन ज़रूर भेजना, अपनी क्वेरी ज़रूर भेजना। मैं यहाँ आपके आंसर के लिए ही बैठी हूँ, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। जो रिप्लाई मैं कमेंट्स में कर देती हूँ वो कर देती हूँ, बाकी मैं ब्लॉग में इंक्लूड कर ही लेती हूँ। लास्ट में मैंने before going to bed अजवाइन टी पी, जिससे कि पूरे दिन का जो खाया पिया है वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए, ब्लोटिंग ना हो एंड हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है, पाचन के लिए बहुत अच्छा रहता है ये वाला टी। तो चलिए मिलती हूँ कल। और ख़ुद के लिए कब से सोचना है? आज से, कल से नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ओके।